Previous lecture में हमने बात की थी preparation method of alkyl halide के बारे में, जहाँ पे हमने देखा था कि हम एल्किल हैलाइड को प्रिपेयर कर सकते हैं एल्केन से, जो था फोटो हेलोजिनेशन। सेकंड हमने क्या देखा था कि हम लोग एल्किल हैलाइड को प्रिपेयर कर सकते हैं फ्रॉम एल्कीन, जहाँ पे हमने दो रूल पढ़े थे, Markovnikov rule and anti Markovnikov rule. फिर हमने थर्ड लेक्चर में देखा कि हम लोग एल्किल हैलाइड को प्रिपरेशन कर सकते हैं with the help of alkyl halide, और वहाँ पे हमने कौन सा प्रोसेस पढ़ा, वहाँ पे हमने प्रोसेस पढ़ा था हेलोजन एक्सचेंज मेथड। नाउ आज हम लोग फोर्थ बात कर रहे हैं preparation method of alkyl halide from, from alcohol. किससे कर रहे हैं बेटा? अल्कोहल से प्रिपेयर कर रहे हैं। तो फोर्थ हम लोग बात कर रहे हैं preparation methods of alkyl halide from alcohol से। अब जब भी हम लोग अल्कोहल से एल्काइल हैलाइड बनाते हैं तो उसके बहुत सारे मेथड हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यूज़ कर रहे हैं by using, by using thionyl chloride. Thionyl chloride. What is thionyl chloride? Thionyl chloride is SOCl2. Thionyl chloride is SOCl2. अब सबसे पहली बात क्या है, this is the best, best preparation method of, method of alkyl chloride. Alkyl chloride. अब आप बोलोगे सर प्रिपरेशन मेथड तो हम एल्किल हैलाइड देख रहे हैं, फिर आपने एल्काइल क्लोराइड क्यों बोला? तो एल्काइल क्लोराइड क्यों बोला उसको अभी आगे बताऊंगा, जरा देखते रहो। This reaction is also known as, this reaction is also known as Darzens reaction. क्या बोलेंगे? डार्जन्स रिएक्शन। इस रिएक्शन को हम लोग और क्या बोलते हैं? डार्जन रिएक्शन बोलते हैं। अब देखते हैं कि बेस्ट प्रिपरेशन मेथड क्यों है। जरा देखो होगा क्या, आपके पास आया एक alcohol C H three C H two O H, आपने इसकी रिएक्शन कराई है थायोनिल क्लोराइड के साथ, S O C L two के साथ, और आपने एक बेस यूज किया है जिसको हम बोलते हैं पायरिडीन, पायरिडीन बेस। कौन सा बेस यूज कर रहे हैं बच्चों? पायरिडीन बेस यूज कर रहे हैं। आपसे पूछा जाएगा बेस्ट प्रिपरेशन मेथड कौन सा है, बोर्ड में भी और कंपटीशन में भी। अच्छा क्या होता है पायरिडीन बेस, चलो देखते हैं क्या होता है पायरिडीन बेस। यहाँ पर मैंने नाइट्रोजन लगा दिया है, दिस इज पायरिडीन बेस। कैसा बेस है? वीक बेस है। एक चीज और, ये जो डार्जन रिएक्शन है ये एक तरह की एस एन टू रिएक्शन है। आपसे ये भी कंपटीशन में पूछा जाएगा, बोर्ड में तो क्या पूछेंगे, बेस्ट प्रिपरेशन मेथड कौन सा है, लेकिन कंपटीशन में क्या बोलेंगे कि जब थायोनिल क्लोराइड की रिएक्शन हो रही है तो वहां पर कौन सी रिएक्शन हो रही है, तो आप क्या बोलोगे, एस एन टू रिएक्शन हो रही है। अब क्या होगा जब ये रिएक्शन होगी, जब भी ये रिएक्शन होगी तो आपका बन जाएगा C S three C H two C L. आपको मैकेनिज्म की जरूरत नहीं है, एल्काइल क्लोराइड, साथ में क्या बनता है बच्चों? साथ में आपका बनता है SO2 gas, और साथ में क्या बनता है? HCl लिक्विड या आप गैस बोल सकते हो। तो यानी इसका मतलब जब भी अल्कोहल की रिएक्शन होती है THIONYLCHLORIDE के साथ in the presence of pyridine base, तो रिएक्शन होती है SN2, क्या बनता है? एल्काइल क्लोराइड, और क्या बनेगा? SO2 gas, और क्या बनता है? HCl। अब क्यों ये बेस्ट प्रिपरेशन मेथड है ये समझो। जब भी ये रिएक्शन होगी तो SO2 तो गैस है और SO2 gas है तो SO2 कहाँ चली जाएगी? एटमोस्फियर में। कहाँ चली जाएगी? एटमोस्फियर में चली जाएगी। कौन? SO2 gas, SO2 gas. अब कौन बचा? अब बचा HCl। तो HCl acid और पायरिडीन क्या है? बेस है। तो पायरिडीन बेस क्या करेगा? HCl को कंज्यूम कर लेगा। जैसे ही पायरिडीन बेस HCl को कंज्यूम करेगा यानी उससे रिएक्ट करेगा, HCl क्या हो गया? खत्म हो गया। तो देखो SO2 भी खत्म हो गई, एटमोस्फियर में चली गई, HCl भी खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि वो रिएक्ट कर गया किससे? पायरिडीन बेस से। और सिर्फ और सिर्फ क्या बचा? सिर्फ और सिर्फ आपके पास बचा एल्काइल क्लोराइड, सिर्फ और सिर्फ एल्काइल क्लोराइड। इसलिए क्या बोलते हैं कि reaction of alcohol with thionyl chloride is the best preparation method of alkyl halide. ये क्वेश्चन आता है तो आप आज के बाद बता पाओगे। चलो आगे बढ़ते हैं। हमारे पास एक क्वेश्चन और है। हमारे पास क्वेश्चन ये है कि हम लोग H या ऐसे लिखते हैं, हम लोग बोल रहे हैं कि हम लोग alkyl, alkyl bromide and alkyl iodide is not, is not prepared, is not prepared by this method. हम लोग एल्काइल ब्रोमाइड, देखो एल्काइल फ्लोराइड तो आप बनाते ही नहीं हो, एल्काइल फ्लोराइड का तो एक ही तरीका था बस, क्या था? हेलोजन एक्सचेंज में पढ़ा था ना, स्वार्ट्स रिएक्शन। क्या था? स्वार्ट्स रिएक्शन। तो एल्काइल फ्लोराइड तो हम बना ही नहीं रहे, लेकिन भाई एल्काइल ब्रोमाइड और एल्काइल आयोडाइड भी नहीं बनता है इस मेथड से। क्यों? Because, because SOBr2, देखो एल्काइल क्लोराइड बनाया तो क्लोरीन कहाँ से आया? THIONYLCHLORIDE से आया ना। तो एल्काइल ब्रोमाइड बनाओगे तो ब्रोमीन कहाँ से आएगा? SOBr2 से। लेकिन SOBr2 is highly unstable. क्या होता है? हाईली अनस्टेबल होता है। Whereas, whereas, whereas SOI2 does not, does not exist. SOI2 तो भाई एग्जिस्ट करता ही नहीं है। SOBr2 highly unstable है, हाईली अनस्टेबल है मतलब बनते ही खत्म हो जा रहा है, तो वो यहाँ रिएक्ट ही नहीं कर पाएगा और SOI2 तो बन ही नहीं पाएगा। इसका मतलब हम लोग सिर्फ डार्जन रिएक्शन किसके लिए यूज करते हैं, सिर्फ और सिर्फ यूज करते हैं एल्काइल क्लोराइड के लिए। तो ये था हमारा first reaction by from alcohol by using thionyl chloride. अब बात करते हैं सेकंड रिएक्शन की। जब भी हम सेकंड रिएक्शन की बात करेंगे तो सेकंड रिएक्शन आपके अल्कोहल चैप्टर में भी आएगी। सेकंड रिएक्शन जो है वो आपके अल्कोहल चैप्टर में भी आएगी और उसको हम लोग जानते हैं लूकास टेस्ट के नाम से। किस नाम से जानते हैं? Lucas test. देखो जरा सेकंड रिएक्शन क्या है। सेकंड रिएक्शन है REACTION WITH HX in presence of ZnCl2, और इसी को हम बोलते हैं लूकास टेस्ट। क्या बोलते हैं? Lucas test. Lucas test बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। अब देखते हैं कि कैसे हो रहा है। पहले मैं आपको लूकास टेस्ट बताऊंगा, फिर इसका मैकेनिज्म बताऊंगा, फिर देखते हैं कि क्या रीजन है कि कौन लूकास टेस्ट फास्ट दे रहा है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे फर्स्ट लिया है C S three C H two O H. This is 1 degree alcohol, this is 1 degree alcohol. अब देखते हैं 1 डिग्री अल्कोहल जब एच एक्स से रिएक्ट करेगा in presence of Z N C L two, तो ये क्या बनाएगा? C S three C H two and X, that means 1 degree alkyl halide. अगर हम सेकंड की बात करते हैं बच्चों, C S three C H C S three O H, this one is 2 degree alcohol, और जब मैं इसकी रिएक्शन एच एक्स से कराऊंगा Z N C L two की प्रेजेंस में, तो क्या बनेगा आपका? बनेगा C S three C H C H and three and H. तो ये बन गया, this is 2 degree alkyl halide. Now हम लोग थर्ड बात कर रहे हैं from 3 degree alcohol. 3 degree alcohol is C S three C C H three C H three and O H, this is 3 degree alcohol. और जब 3 डिग्री अल्कोहल भी रिएक्ट करेगा एच एक्स के साथ in presence of Z N C L two, तो वो बनाएगा C S three C X and C S three and C H three. अब तीनों में सारी चीज़ें सेम हो रही हैं, लेकिन यहाँ पर जब first 1 degree alcohol alkyl halide बनाता है तो यहाँ पे टर्बिडिटी आती है। क्या आती है? Turbidity. What do you mean by turbidity? Turbidity का क्या मतलब है? टर्बिडिटी का मतलब होता है क्लाउडीनेस। एक होता है प्रेसिपिटेट, एक होता है cloudiness, both are different. Precipitate नीचे सेटल डाउन हो जाता है, लेकिन क्लाउडीनेस नीचे सेटल डाउन नहीं होगी। तो जैसे बादल बादल हो जाते हैं ना, वैसी अपीयरेंस हो जाती है। लेकिन कितनी देर में होती है? विद इन within thirty minute, और वो भी after heating, after heating, heat भी करना पड़ेगा, यानी वन डिग्री अल्कोहल जो है वो टर्बिडिटी देता है कब? तीस मिनट के अंदर, यानी लगभग तीस मिनट में। लेकिन कब? जब उसको हीट करते हैं। जबकि अगर मैं टू डिग्री एल्किल हैलाइड की बात करूं तो ये टर्बिडिटी अपीयर होगी यहाँ पे, turbidity appears within within five minute, पाँच मिनट के अंदर क्लाउडीनेस आ जाएगी, पाँच मिनट के अंदर, और हीट करने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं थ्री डिग्री की बात करूं ना, तो यहाँ पे turbidity appears within within one minute, एक मिनट के अंदर ही टर्बिडिटी आ जाती है। अब बताओ, अगर मैंने आपको तीन अल्कोहल दिए, एक वन डिग्री है, एक टू डिग्री है, एक थ्री डिग्री है, तो आप कैसे पहचानोगे कौन सा डिग्री अल्कोहल है? कैसे पहचानोगे? तो आप उसमें क्या करोगे, एच सी एल और Z N C L two या H X and Z N C L two डाल दोगे। जिसकी टर्बिडिटी एक मिनट के अंदर आ गई वो क्या होगा? वो थ्री डिग्री अल्कोहल होगा। जिसकी टर्बिडिटी पाँच मिनट के अंदर आई वो क्या होगा? वो टू डिग्री अल्कोहल था। और जिसकी टर्बिडिटी नहीं आई या देर से आई वो क्या होगा? वन डिग्री अल्कोहल होगा। तो लुकास टेस्ट को ही हम लोग क्या बोलते हैं? टेस्ट ऑफ अल्कोहल। क्या बोलते हैं? टेस्ट ऑफ अल्कोहल, यानी अल्कोहल के टेस्ट में हेल्प करेगा। जब अल्कोहल फिनॉल इथर चैप्टर पढ़ोगे ना, वहां पर आएगा, ध्यान रखो। अब ये सब हो क्यों रहा है भाई? मतलब ऐसा क्या हुआ कि वन डिग्री ने धीरे बनाया, टू डिग्री ने थोड़ी तेज आया, और थ्री डिग्री में टर्बिडिटी कुछ ज़्यादा ही जल्दी आ गई। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा क्या बन रहा है बीच में? तो ज़रा देखो, हम यहाँ मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं, मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं कि कोई सा भी अल्कोहल ले लो, मैं वन डिग्री अल्कोहल ले रहा हूँ, C H three C H two O H, this is one degree alcohol. जैसे ही वन डिग्री अल्कोहल के पास एच सी एल आया तो वो क्या देगा? पहले देगा एच पॉजिटिव। क्या ऑक्सीजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है? है। तो एच पॉजिटिव किस पे अटैक करेगा भाई? एच पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉन की नीड है, क्योंकि कैसा चार्ज है? पॉजिटिव चार्ज है। तो पॉजिटिव चार्ज किस पे रहेगा? जहां इलेक्ट्रॉन है। और लोन पेयर का मतलब क्या होता है? लोन पेयर का मतलब भी इलेक्ट्रॉन ही होता है। तो जैसे ही एच अटैक करेगा तो देखो आपका कंपाउंड क्या बन गया, C H three C H two O, और एच पहले से था, एक एच और जुड़ गया। अगर ऑक्सीजन ने लोन पेयर दिए तो ऑक्सीजन के ऊपर कैसा चार्ज आया? पॉजिटिव चार्ज आया। कैसा चार्ज आया? पॉजिटिव चार्ज आया। और अब इस पॉजिटिव ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जो भी इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा क्या बोलेगा? भाई मैं इलेक्ट्रोनेगेटिव हूं, मैं नेगेटिव कैरी कर सकता हूं, मैं पॉजिटिव कैरी नहीं करूंगा क्योंकि मैं हाईली अनस्टेबल हो जाऊंगा। तो ऑक्सीजन ने भी क्या बोला, भाई मैं इलेक्ट्रोनेगेटिव हूँ, 3.5 इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है मेरी, सेकंड नंबर पे आता हूँ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में। अब मैं सेकंड नंबर पे आ रहा हूँ तो क्या करूँगा, इस पॉजिटिव को हटाओ, और हाइड्रोजन को हटा के पॉजिटिव नहीं हटा सकते, तो क्या बोलेगा, बोलेगा ये वाला बॉन्ड मैं ले लेता हूँ। जैसे ही इस बॉन्ड को लेगा तो क्या बचा, C H three C H two.
कार्बन का बॉन्ड ले लिया तो कार्बन पे आया पॉजिटिव प्लस वाटर बाहर निकल गया है। बोलो कितना degree carbocation? 1 degree carbocation. That means 1 degree alcohol से क्या बन रहा है? 1 डिग्री कार्बोकैटायन बन रहा है। जबकि 2 डिग्री अल्कोहल से क्या बन रहा है? 2 डिग्री कार्बोकैटायन बन रहा है। और 3 डिग्री अल्कोहल से 3 डिग्री कार्बोकैटायन बन रहा है। बोलो कौन सा कार्बोकैटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल है? 3 डिग्री। और जिसका इंटरमीडिएट जितना ज़्यादा स्टेबल होता है वो रिएक्शन उतनी ज़्यादा फास्ट होती है। That means अगर मैं बोलूँ reactivity of alcohol towards HX in presence of ZnCl2 is directly proportional to stability of stability of intermediate stability of intermediate carbocation. इसको मत भूल जाना। तो ये क्वेश्चन आता है कि क्यों भाई टर्बिडिटी अपीयर हो रही है 3 डिग्री अल्कोहल में ज़्यादा, क्योंकि उसमें इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल है। और क्या कार्बोकैटायन बन रहा है, क्या बन रहा है इंटरमीडिएट? 3 डिग्री कार्बोकैटायन। बोलो क्लियर है? तो ये दो प्रिपरेशन मेथड एल्किल हैलाइड के फ्रॉम अल्कोहल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और भी हैं, चलो उनको भी देखते हैं। देखो दो हो गए, दो तीन और पढ़ लेते हैं ताकि वो भी आपको मिल जाए तो आप कर पाओ। सबसे पहले जो आपको रिएक्शन कन्वर्जन में मिलेंगे उसको देखते हैं। तो रिएक्शन कन्वर्जन में हमें क्या मिलेगा? सबसे पहले हमें क्या मिलेगा? सबसे पहले हमें मिल रहा है with PX3 where X is chlorine, bromine और iodine. X is chlorine, bromine, iodine. अब देखो कैसे होगी रिएक्शन। आपके पास था alcohol C H three C H two O H और आपने पी एक्स थ्री को मान लेते हैं पी सी एल थ्री। क्या बना लेते हैं? P C L three. जैसे ही मैं पी सी एल थ्री से रिएक्ट करूंगा तो कंपाउंड क्या बनेगा? C H three C H two C L plus S three P O three. क्या मिला? S three P O three. आप यहाँ 3 मोल ले लो। जब 3 मोल है तो 3 मोल क्या बन गए? एल्किल हैलाइड बन गए। 3 ऑक्सीजन आ गए और 3 हाइड्रोजन आ गए और एक क्या बचा? फॉस्फोरस। और क्या हो सकता है? देखो विथ पी एक्स फाइव, तो with P x five again X क्या हो सकता है? क्लोरीन, ब्रोमीन या फिर आयोडीन। इसके बाद वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पहले आप लोग इसको देख लो। जैसे यहाँ पे भी आप लोग रिएक्ट कराओगे अल्कोहल को पी एक्स फाइव से, तो ये क्या बना देगा? C H three C H two X plus P O X three क्या बना देगा? पी ओ एक्स थ्री, ये एक्स फाइव है बेटा। डी के बाद हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में? ई। देखो कई बार ऐसा होता है हमें मिलता है with phosphorus plus X two, where again X is chlorine, bromine या फिर आयोडीन, यहीं पे चेंजेस आएंगे। अगर आपको C S three C H two O H alcohol के साथ एरो पे लिखा मिला है फॉस्फोरस प्लस एक्स टू, तो आप सिंपल एल्किल हैलाइड बना दोगे, एक्स बना दोगे एल्काइल हैलाइड। लेकिन अगर आपको एरो पे लिखा मिल गया with phosphorus plus H X, with phosphorus plus H X, अब आप एल्किल हैलाइड नहीं बनाओगे। This is phosphorus, और नॉर्मली जो फॉस्फोरस हम यूज करते हैं क्या करते हैं? रेड फॉस्फोरस यूज करते हैं। और रेड फॉस्फोरस और एच एक्स का सिर्फ एक ही काम होता है, और वो काम होता है remove oxygen and add hydrogen. Oxygen को क्या करता है? रिमूव करता है, और हाइड्रोजन को क्या करता है? ऐड करता है। कैसे? देखो C S three C S two O H, जैसे ही आपको red phosphorus plus H X मिल गया, यार देखो यही कंफ्यूज हो गए, फॉस्फोरस प्लस एक्स टू है, ये फॉस्फोरस ही आप बोल सकते हो कि रेड फॉस्फोरस लिख सकता है, एग्जामिनर लिख सकता है। तो red phosphorus plus X two में क्या बन रहा है? Alkyl halide. लेकिन red phosphorus plus H X में क्या बनेगा? ऑक्सीजन हट जाएगा। ये H X is a reducing agent. What is R A? R A is reducing agent. Oxygen हट जाएगा और कौन जुड़ेगा? हाइड्रोजन जुड़ेगा, और क्या बन जाएगा? C S three C S three alkane बन जाएगा। बनाने तो चले थे एल्काइल हैलाइड, लेकिन बन क्या गया? एल्केन। तो ये है हमारे कुछ रिएजेंट जिनको यूज़ करके हम लोग अल्कोहल से क्या बनाते हैं? Alkyl halide. तो आज होते हैं हमारे PREPARATION METHODS खत्म। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे chemical reactions of alkyl halide, जहां हम सबसे पहले पढ़ेंगे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो आज के लिए इतना ही।